हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं हूं संदीप कुमार और आप देख रहे हैं sandeep kumar fitness। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है myth about bodybuilding और gym, यानी bodybuilding और gym के बारे में जो भ्रम, जो क्वेश्चन लोगों के माइंड में है, आज इस वीडियो में मैं डिटेल से आपको उनके आंसर दूंगा। बहुत से बच्चों मेरे पास मैसेज आए थे, सर हमारे माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, जैसे gym किस एज में स्टार्ट करनी चाहिए, प्रोटीन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, supplement के क्या साइड इफेक्ट होते हैं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पास आए थे। तो आज इस वीडियो में मैं डिटेल से आपको उन सारे क्वेश्चन के आंसर दूंगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता था, इसलिए मैंने इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड किया है। ये फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कुछ दिन के बाद आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन था दोस्तों, जो सबसे कॉमन क्वेश्चन था और वो बिगनर का क्वेश्चन था, जिनकी एज कम होती है उनका ये क्वेश्चन था कि क्या gym जाने से हाइट ग्रो होना बंद हो जाती है? तो मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर आप gym नॉर्मल अगर एज लेके चलो तो 17 से 18 साल की उम्र में आप gym ज्वाइन कर रहे हो और हमारी हाइट इंक्रीज होने की मैक्सिमम एज होती है 19 से 20 साल तक हमारी हाइट इंक्रीज होती है, उसके बाद नहीं होती है। तो अगर आप अच्छी डाइट ले रहे हो तो आपकी हाइट नहीं रुकेगी। फिर भी अगर आपको वहम रहता है कि आपकी हाइट रुक सकती है gym जाने से, तो आप लेग एक्सरसाइज को अवॉइड कर दीजिए बीच बीच में। मतलब ये नहीं है कि आपने बिल्कुल ही लेग एक्सरसाइज नहीं लगानी है, आप ये कर सकते हो एक सप्ताह आप लेग एक्सरसाइज अवॉइड करके अगले हफ्ते कर लीजिए अगर आपको मन में डाउट है। बट ऐसा कुछ नहीं है कि gym जाने से आपकी हाइट रुक जाएगी। अगर आप अच्छी डाइट ले रहे हो, बढ़िया डाइट अगर आप ले रहे हो तो आपकी हाइट ग्रो करेगी। आपने देखा होगा पहले अखाड़ों में पहलवान लगे रहते थे, सबसे पहले उनके लेग्स की एक्सरसाइज ज़्यादा करवाई जाती थी, क्योंकि जब तक उनकी टांगें मजबूत नहीं होगी तब तक एक पहलवान अच्छा नहीं बन सकता था। इसलिए ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप gym जा रहे हो तो आपकी हाइट इंक्रीज नहीं होगी। दूसरा क्वेश्चन था दोस्तों कि बहुत से बच्चों ने मेरे पास क्वेश्चन किया था, सर जो लोग gym जा रहे हैं या फिर हार्ड वर्क कर रहे हैं उन्हें ही प्रोटीन लेना चाहिए या सब प्रोटीन ले सकते हैं? तो मैं यह कहना चाहूँगा कि प्रोटीन हर एक आदमी को यूज करना चाहिए, चाहे वो gym जा रहा हो, हार्ड वर्क कर रहा हो या नॉर्मल पर्सन हो, प्रोटीन कोई भी यूज कर सकता है, बस क्वांटिटी उसकी अलग अलग होती है। जैसे जो हार्ड वर्क कर रहे हैं या फिर gym जा रहे हैं उनकी 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है, और जो लोग नॉर्मल लाइफस्टाइल जी रहे हैं उनका 1 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से। जैसे अगर आप 60 केजी आपका वेट है तो अगर आप नॉर्मल पर्सन है तो आपको पर डे 60 ग्राम प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी, और अगर आप हार्ड वर्क कर रहे हैं या फिर gym जा रहे हैं तो 2 ग्राम पर केजी के हिसाब से आपको 110 से 120 ग्राम प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पर डे होगी। इसलिए ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ gym जाने वाले या हार्ड वर्क करने वालों को प्रोटीन लेना है, नॉर्मल लाइफस्टाइल के लिए भी आप प्रोटीन यूज कर सकते हो। तीसरा क्वेश्चन था कि क्या लंगोट पहनना जरूरी होता है gym में? ये बहुत सारे बच्चों का मेरे पास मैसेज आए थे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लंगोट पहनना ज़रूरी है, बस ये होता है हमारा माइंडसेट ऐसा बन चुका है कि अगर आप लंगोट नहीं पहनोगे तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको हो जाएगी।
अगर आपके माइंड में ये चीज़ चल रही है तो आप लंगोट यूज कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप लंगोट यूज नहीं करोगे तो आपको प्रॉब्लम होगी ही होगी, ऐसा कुछ नहीं है। जिन लोगों की एब्डोमिनल वॉल वीक होती है उनको ही प्रॉब्लम होती है, अदरवाइज किसी को प्रॉब्लम नहीं होती। बट अगर आप फिर भी आप अपने मन की सेटिस्फैक्शन के लिए लंगोट पहन सकते हो, अदरवाइज ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको लंगोट यूज करना ही करना है। चौथा क्वेश्चन मेरे पास आया था स्टीरॉयड के बारे में कि सर क्या अच्छी बॉडी बनाने के लिए स्टीरॉयड लेना ज़रूरी है? तो मैं एक क्वेश्चन बात बोलना चाहूँगा कि स्टीरॉयड लेना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप अच्छी बॉडी बनाना चाहते हो तो अगर आपकी डाइट बढ़िया है, सप्लीमेंटेशन आपकी बढ़िया है, तो आप अच्छी बॉडी बना सकते हो। स्टीरॉयड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैं ये बोलूँगा कि स्टीरॉयड कभी लेना भी नहीं है, क्योंकि इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट और उसके साइड इफेक्ट के बारे में मैंने अलग से सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, आप वो देख सकते हो। पांचवा मेरे पास क्वेश्चन आया था, सर मॉर्निंग वर्कआउट और इवनिंग वर्कआउट में से कौन सा बेस्ट है? बहुत सारे बच्चे मॉर्निंग में वर्कआउट करते हैं, बहुत सारे इवनिंग में करते हैं। तो कईयों क्वेश्चन मेरे पास आए थे, सर कौन किस टाइम वर्कआउट करना बेस्ट रहेगा? तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ कि वर्कआउट आप किसी भी टाइम करो बेस्ट होता है, बट मैं अपना एक्सपीरियंस ये बता रहा हूँ कि अगर आप इवनिंग में वर्कआउट करते हो तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेस्ट है। उसका रीज़न ये होता है क्योंकि जैसे पूरा दिन आपने डाइट ली हुई है तो आपकी बॉडी फुल अप होती है, पूरी एनर्जी होती है बॉडी के अंदर, इसलिए आप अच्छा वर्कआउट कर सकते हो। और वर्कआउट करने के बाद जैसे आपने इवनिंग में वर्कआउट किया, उसके बाद रात को आपने सोना ही है, तो बॉडी को प्रॉपर रेस्ट मिलेगा और मसल की रिकवरी जल्दी होगी। इस इन दो कारण की वजह से इवनिंग का वर्कआउट बेस्ट है। बाकी सबकी अपनी अपनी सोच है, कोई मॉर्निंग में वर्कआउट करना पसंद करता है, कोई इवनिंग में करता है, बट मेरे अकॉर्डिंग इवनिंग का वर्कआउट ज़्यादा बेस्ट है। छठा क्वेश्चन मेरे पास आया था दोस्तों बी सी डबल ए के बारे में कि बी सी डबल ए कब यूज करना चाहिए, प्री वर्कआउट के रूप में यूज करें या वर्कआउट के टाइम पे यूज करें या फिर आफ्टर वर्कआउट यूज करें। कुछ बच्चों के ये क्वेश्चन आए थे कि sir B C double A किस टाइम यूज करना बेस्ट रहेगा। तो मैं यहाँ क्लियर कर दूं दोस्तों कि आप <clears throat> बी सी डबल ए को किसी भी टाइम यूज कर सकते हो, आप वर्कआउट से पहले भी, वर्कआउट के दौरान भी यूज कर सकते हो और वर्कआउट के बाद में भी इसको यूज कर सकते हो। अगर आप इसको वर्कआउट से पहले यूज करते हो तो आपकी बॉडी को एनर्जी देगा। ड्यूरिंग वर्कआउट ये आपके जो मसल ब्रेक होने की जो प्रोसेस है उसको स्लो कर देगा, जिससे आप लॉन्ग टाइम तक एक्सरसाइज कर सकते हो। और आफ्टर वर्कआउट अगर आप इसको यूज करते हो तो आपके मसल की रिकवरी जल्दी होगी। इसलिए आप बी सी डबल ए को किसी भी टाइम यूज कर सकते हो, प्री वर्कआउट, आफ्टर वर्कआउट या ड्यूरिंग वर्कआउट, जो आपको बेस्ट लगे आप यूज कर सकते हो। दोस्तों क्वेश्चन और भी बहुत सारे हैं, बट इस वीडियो में मैं सारे क्वेश्चन कवर नहीं कर सकता, क्योंकि अगर सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी। इसलिए मैं इसका सेकंड पार्ट बहुत जल्दी लेके आऊँगा, उसमें और बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो उनको कवर करेंगे। सो, अगर वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।